Hello students, welcome to my YouTube channel Pathania Physics Lecture and myself Pankaj Pathania. तो आज बच्चों मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट numericals लेके आया हूँ, जो कि जो न्यूटन रिंग्स एक्सपेरिमेंट जो आपका थ्योरी में एक टॉपिक है उस पर बेस्ड है, और ये ऑलरेडी एक्सपेरिमेंट भी है engineeringphysics में। आप जो है वो engineeringphysics के लैब वाला जो बच्चों प्लेलिस्ट है उसमें आपको एक्सपेरिमेंटल भी देख सकते हैं। फाइन, तो अब हम बात करते हैं Newton Ring बेस्ड एक्सपेरिमेंट पे। तो यहाँ पे न्यूटन्स जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है Newton rings are observed in reflected light of wavelength 6000 angstrom. The diameter of the 10th dark ring is 0.5 centimeter. Find the radius of curvature of lens and the thickness of the corresponding air film. तो, तो बच्चों ये जो है बेसिक जो फिनोमिनन है न्यूटन रिंग्स का वो है interference from wedge shape thin film. Wedge shape मतलब नॉन पैरेलल thin film. और thin film क्या है जिसकी thickness जो है वो 1 माइक्रोन से कम होती है, जिस तरह की हमारा हेयर का डायमीटर होता है बच्चों, उससे कम। फाइन, तो हम यहाँ पे बात करते हैं न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट सेटअप में। ये हमारे पास ग्लास प्लेट है और ये प्लानो कन्वेक्स लेंस है जिसका Radius of curvature are है, और यहाँ से ये सोर्स है, ये 45 डिग्री ग्लास प्लेट है, partially reflect and partially transmitted. यहाँ से रे आएगी और इस एयर thin film से एक रे जो अपर सरफेस से, ये जो हमारे पास फिल्म है ये वाली, इस ये है एयर की फिल्म, ये कर्व सरफेस इसके, तो ये बेसिकली बच्चों ये कर्व, ये सेंटर से ये बेज शेप thin film मिल रही है, ये thickness जो है वो वेरी होती जा रही है, यहाँ से भी thickness जो है वो वेरी होती जा रही है। फाइन, तो यहाँ पे हमारे पास एक डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट का सर्कुलर रिंग मिलेगी। फाइन, सर्कुलर, तो आपके पास ये, ये भी क्वेश्चन पूछा सकता है दो नंबर के, why the rings are circular, क्यों? क्योंकि जो प्लानो कन्वेक्स जैसे हम जब हम ऊपर से देखेंगे तो इक्वल जो locus of point of equal thickness जो है वो सर्कल होता है। फाइन, तो ये इसी तरह से ये सर्कुलर रिंग्स मतलब ब्राइट और डार्क की एक, एक पर्टिकुलर thickness पे डार्क या ब्राइट की कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। तो यहाँ पे हमें रिंग्स मिलेगी। अब इस क्वेश्चन पे आए और इस क्वेश्चन में हमारे पास diameter of the 10th ring दिया हुआ है 0.5 सेंटीमीटर, वेवलेंथ दी हुई है 6000 ऑंगस्ट्रॉम, एंड the हमें क्या निकालना है, radius of curvature of this plano convex lens. तो ये हम बस सेंटर है, तो ये हमारे पास radius of curvature of the plano convex lens या कर्व लेंस। तो एक और क्वेश्चन इसी से ही बनता है कि यदि हमारे पास यहाँ पे एक लिक्विड है अननोन, ठीक है, ये, ये एप्लीकेशन भी है बच्चों की, कोई भी अननोन लिक्विड हो उसका हम refractive index कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास सेकंड क्वेश्चन भी यही है, Newton rings are formed in reflected light of wavelength 6000 angstrom with liquid film between the plane and the curved surface. If the diameter of the sixth ring is 3.1 mm and the radius of curvature is 100 centimeter. तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स रिंग का डायमीटर दिया हो और, और रेडियस ऑफ, ऑफ curvature दिया हो। यहाँ पे हमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन में Radius of curvature हमें कैलकुलेट करना है और थिकनेस जो है वो thin film की कैलकुलेट करनी है। और इस सेकंड वाले में हमारे हमें refractive index of unknown liquid का हमें यहाँ पे कैलकुलेट बच्चों करना है। तो पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो बात कर रहे हैं, हम बात करते हैं डार्क फ्रिंज। सपोज करो कि हमारे पास जो टेंथ, जो टेंथ डार्क रिंग है, तो टेंथ डार्क रिंग का डायमीटर का हमने ऑलरेडी कैलकुलेशन करके that is four N lambda R upon mu, ये है इक्वेशन वन। ब्राइट के केस में क्या है, two, two N minus one lambda by lambda R by mu. ये हम इस वाले में बात कर लेंगे, यहाँ पे हम डार्क की बात कर लेते हैं, यहाँ पे हम ब्राइट का केस कर लेंगे। फाइन। तो अब यहाँ, यहाँ से बच्चों ये म्यू हमारे पास क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन में एयर की जो thin film है इसको हम ऑलरेडी इस, अच्छा अब हम बात करते हैं कि एयर की thin film है एयर की, तो यहाँ पे हमारे पास म्यू कितना होगा, वन होगा। फाइन। यहाँ पे हमारे पास एन कितना है, टेंथ है बच्चों, और लैम्डा कितना है, सिक्स थाउजेंड ऑंगस्ट्रॉम। फाइन। तो या-, यहाँ से हमें, हमें निकालना है ये आर, हमें क्या कैलकुलेट करना है, आर कैलकुलेट करना है और टी हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से म्यू वन है तो ये हमारे पास बन गया diameter of nth ring four N lambda R. तो यहाँ पे diameter of the tenth ring हमें पता है, फोर एन हमारे पास सिक्स है, लैम्डा जो है वो हमारे पास सिक्स थाउजेंड ऑंगस्ट्रॉम, मतलब इसको हम टेन की माइनस टेन मीटर पे लिख लें। फाइन। और डायमीटर हमारे पास, और यहाँ से हमारे पास हमारे पास है म्यू कितना है, वन है। ठीक है, एन भी हो गया, लैम्डा और यहाँ से ये आर। तो R diameter of the tenth ring के कितना बच्चों ध्यान रखना, डायमीटर जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन की minus two, that is square upon, अब इसको हम 4 मल्टीप्लाई बाय 6 इंटू 6000 इंटू 10 की माइनस टेन मीटर। ये हमारे पास Radius of curvature हो गया। डायमीटर कितना है 0.5, इस तरफ आर इस तरफ रहने दिया, हम इस पूरे टर्म को डिनोमिनेटर पे लेके आ गए 4 इंटू 6 इंटू 6000, सॉरी यहाँ पे हमारे पास 6 रिंग नहीं है, टेंथ रिंग है। आपको 6 रिंग का भी क्वेश्चन आ सकता है, तो उस केस में डायमीटर कम होगा, फाइन। तो यहाँ से हम बात करें, अब ये यहाँ से कैलकुलेट कर ले तो ये हमारे पास आएगा 25/24, ठीक है, और इसका टोटल हमारे पास आएगा आर आएगा that is 1.04 metre, ठीक है, मीन्स 104 सेंटीमीटर के अराउंड ये Radius of curvature रहेगा। अब बात करते हैं thickness of the thin film. यदि हमारे पास इस फॉर एग्जांपल इस Radius of curvature पे हमें आर तो पता है, अब टी हमें कैलकुलेट करना। सपोज करो इस थिकनेस पे हमारे पास टेंथ वाली डार्क फ्रिंज जो वो फॉर्म हो रही है, तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे थिकनेस क्या होगी, फाइन, थिकनेस निकालनी है तो थिकनेस और Radius of the ring के बीच ऑलरेडी हमने एक रिलेशन कैलकुलेट कर रखा है, solve, that is T is equal to D square by four R. Dark fringe case thickness is diameter का स्क्वायर एंड फोर आर। तो टेंथ रिंग का डायमीटर तो हमें पता है, टेंथ रिंग का डायमीटर जो हमें बच्चों पता है, तो थिकनेस आएगी डायमीटर का स्क्वायर 0.5 इंटू टेन की minus two metre, that square upon four into one point zero four metre, ठीक है। तो इसमें जब हम थिकनेस कैलकुलेट करेंगे तो ये थ्री इंटू टेन की माइनस सिक्स मीटर आएगा, मीन्स थ्री माइक्रोमीटर। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास थ्री इंटू टेन की minus six metre means that is equal to three micrometre. तो इस तरह से हम थिकनेस और Radius of curvature हम यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि हम यहाँ से टेलीस्कोप से जो हमें रिंग्स दिखेंगी तो हम जाके हमें पता है कि टेंथ रिंग का डायमीटर 0.5 सेंटीमीटर, आपको डायमीटर भी कैलकुलेट करने को आ सकता है यदि Radius of, of curvature पता हो, फाइन। तो इस तरह से ये हम बात करेंगे, इस वाले क्वेश्चन को इस तरह से हम बच्चों सॉल्व करेंगे।
तो इस तरह से हम इस वाले क्वेश्चन पे, तो सिंपल सा कोई क्वेश्चन है ये बच्चों। डायमीटर हमें यहाँ पे टेंथ रिंग दिखी, हमने टेलीस्कोप से देखा, टेंथ रिंग का डायमीटर हमें पता है, सपोज करो हमने कैलकुलेट कर लिया, हमें Radius of curvature calculate करना है, फाइन। तो हमारे पास डायमीटर हमने कैलकुलेट कर लिया, टेलीस्कोप से भी कर सकते हो, यहाँ पे गिवन है, प्रैक्टिकल भी आप कर सकते हो। डायमीटर निकाल दिया बच्चों, आर और लैम्डा पता है, एन पता है, म्यू हमें पता है, तो हम ऑलरेडी Radius of curvature और thin film की थिकनेस भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हमारे पास है next question. Question number 2 is Newton rings are formed in the reflected light of wavelength 6000 angstrom with a liquid between plane and the curved surface. If the diameter of sixth ring is 3.1 millimeters and the radius of curvature is 100 centimeter, calculate the refractive index of the liquid. Same उसी का ही एक्सटेंशन है। पिछले वाले क्वेश्चन में हमने radius of curvature of plano convex and the thickness of the thin film calculate की थी टेंथ के लिए। यहां पे हमारे पास है सिक्स रिंग का डायमीटर। सिक्स रिंग का डायमीटर is हमने कैलकुलेट कर लिया है। Diameter of six ring is 3.1 mm, mean that is 0.31 centimetre. Fine. और Radius of curvature यहां पे गिवन है। और हमारे पास बच्चों हम हमारे पास जो है refractive index ऑफ लिक्विड हमें कैलकुलेट करना है, और लैम्डा हमारे पास है 6000 इंटू टेन की माइनस एट सेंटीमीटर की टर्म में हम ले लें, मीटर की टर्म में भी हम ले सकते हैं। तो हम हमें यहां पे म्यू, अब सपोज करो पिछले वाले क्वेश्चन में हमने डार्क की बात करी, इस बार हमने ब्राइट जो रिंग है या ब्राइट जो फ्रिंज है उसका डायमीटर हमने कैलकुलेट कर लिया 3.1 एमएम टेलीस्कोप से। फाइन। तो अब हमारे पास सोल्यूशन, तो हमारे पास diameter of bright, diameter of bright, ताकि आपको, मैंने इसलिए डार्क को ब्राइट लिए ताकि आपके पास वो फार्मूला पता हो डार्क और ब्राइट के बारे में, मीन्स की डायमीटर और Radius of curvature और, और, और refractive index के बीच का रिलेशन। फाइन। तो diameter of the bright ring that is d square n is equal to 2 2n minus 1 lambda r upon mu. उसमें कितना था डार्क केस में 4n lambda lambda r upon mu. तो इसमें हमारे पास अब हमारे पास गिवन क्या है बच्चों, गिवन एन, एन कितना है सिक्स रिंग। तो यहां से हमारे पास diameter of six ring is equal to 2 2 multi Two multiply by six minus one lambda R upon mu. तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स, ये जो लिक्विड अंदर इंसर्ट है इसका हमें म्यू कैलकुलेट करना है। तो बहुत अच्छी एप्लीकेशन है Newton's Ring एक्सपेरिमेंट की। वेवलेंथ की हम सोडियम लाइट की वेवलेंथ ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखी है अपने एक्सपेरिमेंट में भी। फाइन, अंडरस्टैंड। तो इस केस में हमारे पास डायमीटर आ गया बच्चों। अब डायमीटर हमें पता है, अब यहाँ पे वैल्यू पुट करते जाओ। डायमीटर कितना है, 0.31 सेंटीमीटर। कितना है, 0.31 सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहाँ पे हमारे पास, यहाँ पे म्यू को हम कैलकुलेट कर सकते हैं two into two multiply by six minus one lambda R upon diameter square of six ring. तो ये हमारे पास डायमीटर इट इज आ गया टू इंटू ट्वेल्व माइनस वन और लैम्डा आ गया सिक्स थाउजेंड इंटू टेन की माइनस एट और डायमीटर का स्क्वायर हो गया zero point three one that is square. ये हमारे पास टोटल जो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो वन पॉइंट थ्री, ठीक है, तो टू ये हो गया इलेवन, इसको हम क्या कर देंगे इलेवन मल्टीप्लाई बाई सिक्स थाउजेंड और आर भी तो है बच्चे, आर, आर भी तो आर होगा हंड्रेड, Radius of curvature कितना है हंड्रेड जो है हमारे पास गिवन है, तो ये हमारे पास one point three seven three refractive index होगा। वाटर का केस के वाटर का refractive index है वन पॉइंट थ्री थ्री, तो इसका मतलब कि वाटर में कुछ सोल्यूशन हमने कुछ, अ, जो मिक्स किया है उसका refractive index one point three seven three है। तो इसी तरह से हम refractive index भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कई बार क्वेश्चंस ऐसे भी आता है बच्चों कि हमारे पास दो रिंग का डायमीटर आपको गिवन होता है और आपको वेवलेंथ कैलकुलेट करनी होती है, तो उस केस में फार्मूला हम यूज करते हैं lambda is diameter of n plus p minus del square, diameter n का स्क्वायर और four P R, R is the radius of curvature. तो भी आप, आपको वेवलेंथ कैलकुलेट करने का भी क्वेश्चन numericals आ सकता है। तो हमारे पी पता होगा जो कॉन्सेक्यूटिव रिंग्स के बीच का डिस्टेंस, जैसे थ्री थर्ड रिंग और सिक्स का रेडियस हमें सॉरी डायमीटर पता हो तो हमारे पास पी होगा थ्री और आर हमारे पास गिवन होगा, तो इस तरह से वेवलेंथ भी कर, तो हमारे पास refractive index भी कैलकुलेट कर सकते हैं, वेवलेंथ भी कैलकुलेट कर, कर सकते हैं और radius of curvature as well as thickness of the thin film भी हम इस Newton's Ring एक्सपेरिमेंट से कैलकुलेट कर सकते हैं। और बहुत सारी एप्लीकेशन जो है वो Newton's Ring एक्सपेरिमेंट की है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट को फॉलो करिए। Thank you very much.